किसान साथियों, आज कृषि विज्ञान केंद्र धनौरी हरिद्वार से हमारे बीच पधारे हैं डॉक्टर पुरुषोत्तम कुमार। आप प्रभारी हैं कृषि विज्ञान केंद्र में, तो बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद धन्यवाद विकास जी।
डॉक्टर साहब, आज हम बात करने वाले हैं गन्ने की फसल के बारे में और मुख्य रूप से हम बात करेंगे रोग और कीट पर, क्योंकि हमारे किसान साथी गन्ने की खेती बहुतायत में इसको उगाते हैं और आमदनी का ये मुख्य स्रोत भी है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, कैश क्रॉप है।
लेकिन जी, लेकिन डॉक्टर साहब अगर बात करें इन दिनों की तो गन्ने में कई सारी जगह हमने देखा है कि जल भराव की स्थिति भी देखी गई क्योंकि तेज बरसात हुई है, तो इस स्थिति में गन्ने को किस तरह से नुकसान पहुंचता है?
बिल्कुल बिल्कुल। आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है। आजकल का हमारा, क्योंकि हाँ हमारा क्षेत्र है ये उत्तराखंड का है, काफ़ी गंगा का किनारे का जो क्षेत्र है, चाहे इसमें आप इधर हमारा लक्सर ब्लॉक लगा लीजिए, खानपुर ब्लॉक लगा लीजिए, या हमारे दूसरे भी एरिया है, जहाँ जहाँ गन्ने में पानी भर गया है।
हम्म।
एक तो गन्ने में जब लगातार बहुत दिनों तक पानी बढ़ जाता है, उसमें खड़ा हो जाता है, तो गन्ने के उसका पानी का टेम्परेचर बढ़ता है।
हम्म।
जब पानी का टेम्परेचर बढ़ता है तो एक तो हमारी जो गन्ने की जड़ें हैं उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, एक उस पे से ऊपर से उसमें टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो गन्ने में की जड़ों का जो गलन है वो तुरंत हो जाता है।
हम्म, हम्म।
तो इसके लिए किसान भाई सबसे पहले तो अगर कर सकते हैं तो जो पानी, फालतू पानी गन्ने में खड़ा हुआ है उसको बाहर निकालें।
हम्म।
एक ज़रूर ये ध्यान रखें कि उस समय किसान भाई जो यूरिया का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि यूरिया का इस्तेमाल करने से उसमें कोई फ़ायदा ज़्यादा होता नहीं है, क्योंकि जड़ें तो ख़राब हो गई और यूरिया का एब्जॉर्प्शन जड़ों से होता है।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो उसमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हमारा जो सोलबल फर्टिलाइजर हैं, जैसे हमारा एनपीके है, जैसे सत्रह चवालीस है, अठारह अठारह है, उन्नीस उन्नीस है, इस प्रकार के हमारे कई सोलबल फर्टिलाइजर आते हैं।
हम्म, हम्म।
अगर हम इनका प्रयोग करें तो निश्चित रूप से जो हमारे गन्ने की जो फसल जो सड़ने वाली होती है या जिसको में जिसमें नुकसान हो रहा है, उसमें एक न्यूट्रिशन मिलेगा, वो हमारी फसल जो थोड़ा उसमें सुधार होगा तो आगे चल के थोड़ी अच्छी हो सकती है।
जी।
मतलब बिल्कुल उसको ठीक तो नहीं किया जा सकता, लेकिन किसान भाई को तो एक अगर कहीं कुछ नहीं मिल रहा तो उसको कुछ मिल जाएगा तो उसको थोड़ा अच्छा हो जाएगा।
हम्म, हम्म। जी, चलिए, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब आपने ये दी। अब एक एक करके रोग और कीटों के बारे में भी जानेंगे क्योंकि इस समय बहुत ज्यादा प्रकोप देखा जाता है।
देखो, जैसे मैंने अभी बताया था आपको, हमारी पैदावार बढ़ी है, प्रोडक्टिविटी बढ़ी है। और अगर हम गन्ने की बढ़वार की बात करें, गन्ने की जो बढ़वार हमारी होती है वो जून से लेकर अक्टूबर तक होती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसी दौरान हमारी मुख्य रूप से गन्ने की बढ़वार होती है। लेकिन यही समय ऐसा है जिसमें सबसे ज़्यादा बीमारी और कीड़ों का प्रकोप भी होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो हमें ध्यान रखना चाहिए इस समय हमारे फसल में जो भी बीमारी या कीड़े जो लग रहे हैं उनका निश्चित रूप से उनका हम निदान करें, ताकि किसान भाई को इसमें किसी प्रकार का नुकसान ना हो।
तो किन-किन कीटों की संभावना ज्यादा रहती है?
हम अगर बात करें गन्ने में, गन्ने में बहुत सारे कीड़े लगते हैं। अगर पूरे विश्व की हम बात करें विश्व में गन्ने में बहुत सारे कीड़े, लगभग अठहत्तर प्रकार के कीड़े और तीस से भी ज़्यादा उसमें बीमारियाँ लगती हैं।
अच्छा।
लेकिन अगर हम अपने क्षेत्र की बात करें, यहाँ मुख्य रूप से जो हमारे कीड़े लगते हैं उसमें हमारा दीमक है, हमारा अर्ली शूट बोरर है जिसको हम कनसवा बोलते हैं हिंदी में, हमारा काला चिट्टा जिसको ब्लैक बग अंग्रेजी में बोलते हैं, काला चिट्टा लग जाता है उसमें, हमारा रूट बोरर जिसको हम बोलते हैं, जड़ को उसको खोखरा कर देता है कि उसका जड़ भेदक बोलते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
इसके अलावा हमारा तना भेदक लगता है इसमें। इसके अलावा चोटी भेदक, ये मुख्य रूप से हमारी फसल को जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है वो चोटी भेदक पहुंचाता है। इसके अलावा गुरदासपुर भेदक है और कहीं कहीं पे हमारी गन्ने की फसल में जो पायरिला है वो भी लग जाता है। तो अगर किसान भाई ये हमारे इस प्रकार के कीड़े हमारे क्षेत्र में मुख्य रूप से लगते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ जो नुकसान पहुंचाता है वो पहुंचाता है हमारा कनसवा रोग और हमारा जो टॉप बोरर है जिसको हम चोटी भेदक भी बोलते हैं, इनसे हमारे गन्ने को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले कोशिश ये करें कि हमारा जो गन्ने का जो चोटी भेदक है उसकी जो थर्ड जनरेशन है तो निरीक्षण करके समय पता लगेगा कि गन्ने में टॉप बोरर की जो है समस्या जो है आ गई है। तो उसके लिए हमें क्या क्या हमें उसको करना है, सबसे पहले तो हमें ये करना है कि जो दवाई जो हमने इस्तेमाल करनी है, हमें कोशिश ये करनी चाहिए हम इस प्रकार की दवाई का इस्तेमाल करें जो हमारे जैसे मुख्य जो कीड़े हैं, जैसे हमारा चोटी भेदक है, कनसवा है या दूसरा और भी कोई बोरर है, उसमें एक ही प्रकार की दवाई जो है वो उसको कंट्रोल कर दे।
अच्छा।
तो इसके लिए सबसे बढ़िया जो दवाई जो आती है जिसको हमें करना चाहिए इसके लिए चोटी भेदक के लिए भी और हमारा कनसवा या और भी मतलब दूसरे प्रकार की जो भेदक जैसे तना भेदक हैं, इसके लिए एक आती है दवाई क्लोरान्ट्रीनिप्रोल।
हम्म हम्म।
ये दानेदार रूप में भी आती है और ये लिक्विड में भी आती है। अगर आप दानेदार प्रयोग करनी है, ये इसका 0.4 जी आर होता है और इसकी एक दशमलव आठ सात पाँच किलोग्राम मात्रा प्रति हेक्टेयर इसकी हम प्रयोग करते हैं। इसके अलावा अगर आपने इसको लिक्विड फॉर्म में इस्तेमाल करना है तो ये उसमें आती है 18.5 एस सी में आती है और इसकी तीन सौ पचहत्तर मिलीलीटर जो मात्रा है इसको हमें एक हेक्टेयर में इस्तेमाल करना है। जो हमारी जो दानेदार मात्रा है उसको हम खाद में मिला के या यूरिया में मिला के जैसे पहले हम सिंचाई करते हैं उसके बाद में हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन जो अभी हमारी जो लिक्विड है जिसको हमें चोटी भेदक के लिए इस्तेमाल करना है उसको हमें कम से कम, क्योंकि ये जो दवाई है इसका जो असर है वो लगभग अस्सी पचासी दिन तक रहता है।
हम्म। अच्छा।
तो ताकि मतलब हमारी जो पूरी की पूरी बीमार कीड़े का जो जीवन चक्र है वो इस दवाई से निकल जाता है और हमारी फसल जो सुरक्षित हो जाती है और फसल में जो कोई किसी प्रकार का कीड़ा नहीं लग पाता और अच्छी फसल उसको मिलती है। इसको हमें ध्यान रखना चाहिए, इसको हमें ड्रेंचिंग करनी है, हमें स्प्रे नहीं करना, हमें इसको तने के पास बूंद बूंद करके तने के पास डालना है और फिर बाद में सिंचाई कर देनी है। तो इसके लिए हमें पानी ज़्यादा लगाना पड़ता है, लगभग एक हेक्टेयर में लगभग एक हज़ार से बारह सौ लीटर पानी लगेगा, तब जाके इसका दवाई का अच्छा प्रभाव आपको देखने को मिलेगा।
हम्म हम्म।
तो ये बहुत सारी दवाई है, अगर आप कहीं किसी खेत में पायरिला का प्रकोप अगर हो जाता है, वैसे तो इसका जो भी इसको कंट्रोल करने के लिए अपने आप ही इसका कंट्रोल हो जाता है, आपको कंट्रोल करने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन फिर भी अगर आपको लग रहा है तो क्विनालफॉस एक दवाई आती है, उससे भी आप जो पायरिला का जो है इसका कंट्रोल जो आप कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
इसकी आप दो से ढाई मिलीमीटर मात्रा एक लीटर पानी में घोल कर अगर आप स्प्रे कर देंगे तो पायरिला का जो है कंट्रोल हो जाता है। इस प्रकार ये जो एक ही दवाई है हमारी, वैसे बहुत सारी दवाइयाँ जिनका हम स्प्रे कर सकते हैं। फिप्रोनिल है, कार्बोफ्यूरान है, ये भी दानेदार है, कार्बोफ्यूरान थ्री जी है, इसको तैंतीस किलोग्राम मात्रा प्रति हेक्टेयर के दर से स्प्रे कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
इमिडाक्लोप्रिड है, ये इस तरह का अगर आप बहुत सारी दवाई हैं जिसका आप स्प्रे कर सकते हैं। मोनोक्रोटोफोस है, तो बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो भी आपको अच्छी सूट करे वो ले, उससे जो है कीड़ों की जो रोकथाम हो जाती है।
हम्म हम्म जी। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डॉक्टर साहब आपने दी कि किस तरह से इन दवाओं के प्रयोग से हम कीटों पर नियंत्रण पा सकते हैं। लेकिन अगर रोगों की बात करें तो रोगों से कैसे हम अपनी फसलों को बचा सकते हैं?
रोगों में भी सबसे पहले ध्यान यही रखना चाहिए, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें पहले से ही ध्यान रखना चाहिए। एक तो बीज हमारा स्वस्थ हो, दूसरे हमें रोग रोधी फसलों का प्रयोग करना चाहिए, फसल चक्र का भी हमें विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, लगातार ऐसे नहीं कि उसी खेत में एक ही फसल को बोते रहें।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
तो ये चीज़ें भी ऐसी हैं जो रोग को जो कंट्रोल करने में सहायता करती है। इसके अलावा जैसे जल निकास है, इनको भी हम जल निकास का भी विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए।
हम्म।
कहीं पानी अगर हम खड़ा कर है कहीं तो उस पर भी जल निकास का हम प्रबंध करें ताकि पानी वहाँ खड़ा ना हो और बीमारी उसमें नहीं आएगी। इसके अलावा बहुत सारे जैसे सीड ट्रीटमेंट है, बीज को अगर हम उपचारित करके बोएं तो उससे भी हमारा क्या नाम बीज का रोग जो है कंट्रोल हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि कौन-कौन से रोग गन्ने में लगते हैं। गन्ने में वैसे मैंने बताया बहुत सारे रोग लगते हैं, लेकिन अगर हम यहाँ इस, इस क्षेत्र की हम बात करें, यहाँ जो लाल सड़न रोग है वो मुख्य रूप से लगता है, आपका कंडवा लगता है, विल्ट लगता है, इसको उकठा रोग बोलते हैं हम इसके।
हम्म।
इसके अलावा एक और जो आजकल बहुतायत में लग रहा है उसको बोलते हैं पोक्का बोइंग, इसको टॉप रोट भी बोलते हैं।
जी जी। हम्म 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 जी।
तो इसका भी बहुत बड़ा असर जो हम अब गन्ने में दिखाई देते हैं। देखो, अगर गन्ने में लाल सड़न की बीमारी है, सबसे पहले तो हमें कोशिश ये करना चाहिए कि जिस फसल में या जिस प्रजाति में लाल सड़न का बीमारी आ गई है उस प्रजाति का हम इस्तेमाल ना करें।
ना करें।
अगर बाय the way हमें करना ही पड़ जाए, हमें कोशिश ये करना चाहिए बीज ऐसे खेत से ले जिसमें लाल सड़न रोग की समस्या नहीं है, ऐसे इन्फेस्टेड पौधे का ना बोएं जिसमें लाल सड़न आपको लग रहा है। तो ये जब भी प्रारंभिक अवस्था में आपको दिखाई देता है, इसमें यही है कि गन्ना एक तो अंदर से लाल हो जाता है, जब गन्ने को आप तोड़ के सूंघते हैं तो उसमें सिरके जैसी गंध आती है। तो ये लाल सड़न रोग के लक्षण हैं, इनको अगर आप करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि इसमें लाल सड़न रोग है।
जी जी जी।
बाकी पत्तियां उसकी भूरी होकर धीरे धीरे पीली होकर बाद में सूखने लगती है, खेत ऐसा लगता है कि जैसे जल गया हो। तो ये इस तरह के लक्षण हैं जो गन्ने में लाल सड़न रोग की बीमारी है। इसके अलावा विल्ट का है बीमारी, ये भी एक, इसमें पत्तियां नुकीली हो जाती हैं और लंबी हो जाती हैं। तो ये इस तरह का पौधा अगर आपको कहीं खेत में दिखाई देता है तो उसको उखाड़ के नष्ट कर देना चाहिए। इसके अलावा आपने देखा होगा ग्रासी सूट्स एक बीमारी और है, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे तने के साथ में बहुत छोटे छोटे पौधे बन जाते हैं गन्ने के, लगता है कि गन्ने में घास जैसा हो जाता है, इसलिए इसका नाम ग्रासी सूट रखा हुआ है।
हम्म हम्म। जी जी जी। हम्म हम्म।
तो इससे क्या होता है कि इस प्रकार का पौधा भी अगर आपको खेत में दिखाई देता है, उसको भी उखाड़ करके कहीं अच्छी तरह से दबा करके नष्ट कर देना चाहिए। तो कुछ तो ऐसे ही हैं जिनकी कोई स्प्रे हमें नहीं करना पड़ेगा, उनका कंट्रोल ऐसे ही करना पड़ेगा जो आप कल्चरल मेथड से उनको उखाड़ के वहाँ से नष्ट ही करना पड़ेगा। जैसे इसमट है आपका और आपका ये ग्रासी सूट्स हैं।
हम्म हम्म।
इसके अलावा जैसे पोका बोइंग है, पोका बोइंग अगर कहीं पे लगा हुआ है तो इसके लिए कॉपर ऑक्सीक्लोराइड दवाई एक आती है, उसकी दो ग्राम मात्रा एक लीटर पानी में घोल के आप उसका स्प्रे कर दें तो जो पोका बोइंग की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा जो मैंने अभी लाल सड़न बताया, इसका भी सबसे बड़ा ज़रूरी यही है कि आप बीज का ट्रीटमेंट करें। इसका ट्रीटमेंट हम कार्बन डाइऑक्साइड से भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
एक ग्राम दवाई एक लीटर पानी में घोल करके, अगर आपने कहा सौ ग्राम सौ लीटर पानी है तो सौ ग्राम दवाई डाल दो, उसमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए जो कांचियाँ हैं, जिन खास तौर से एक या दो आँख की जो कांचियाँ हैं, डुबो करके आप उसकी बुआई कर दें। ऐसे हम इसकी रोकथाम जो है लाल सड़न की हम कर सकते हैं।
जी।
मेनली ध्यान रखना चाहिए कि जो रोग रोधी फसलें हैं, मतलब प्रजातियां हैं, रोग रोधी प्रजातियां गन्ने की, उन्हीं को हम लगाना चाहिए ताकि हम जो है लाल सड़न रोग से बचाव करते हैं। मैं किसान भाइयों को अंत में एक बात और बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि हमें एक प्रजाति के ऊपर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है यही है कि जब अब देखना क्षेत्र में कहीं भी आप चले जाओ कि नब्बे परसेंट एरिया में जीरो दो सौ अड़तीस वैरायटी लगी हुई है गन्ने की।
हम्म हम्म
अब यह वैरायटी इसमें लाल सड़न रोग आ गया, अब किसानों के पास बीज की समस्या जो पैदा होगी, बीज कहाँ से लाए, अच्छा बीज आए, तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि कुछ मात्रा में दूसरी प्रजातियों की भी साथ साथ लगाते रहें। जब लगे कि एक प्रजाति में किसी प्रकार की कोई बीमारी आ रही है तो उस बीज को आप उससे बदल सकें। तो मेरा ये किसान भाइयों को एक ये भी सुझाव था, इससे भी आपकी फसल जो है और बीमारी से बच सकती है।
जी। जी, निश्चित तौर पर हमारे किसान साथी बड़े ध्यान से डॉक्टर साहब आपके बताए इन सुझावों को सुन रहे हैं। अब जैसे डॉक्टर साहब आप बोल रहे हैं कि हमें छिड़काव करना है, लेकिन छिड़काव करते हुए तो हमें ध्यान रखना है कि कैसा मौसम है, किस समय हमें छिड़काव करना है, किन बातों का हमें ध्यान रखना है। जैसे बार, आजकल बरसात का मौसम है।
मैं ये ये सवाल आपका बिल्कुल बहुत वाजिब सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। स्प्रे में देखो हमें कोशिश यही करनी चाहिए कि जब भी धूप खिली हुई हो, मौसम साफ हो और लग रहा है कि अगले एक, एक या मतलब कम से कम भी 24 घंटे बारिश ना हो, क्योंकि आजकल आपको पता है कि जो हमारा मौसम का जो पूर्वानुमान है वो हर मोबाइल पे भी आता है, रेडियो में भी आता है और टीवी में भी बताया जाता है।
जी। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
किसान भाई इन चीज़ों का भी मौसम के पूर्वानुमान, अपनी कोई भी खेती में गतिविधि करने के, के साथ साथ मौसम पूर्वानुमान का हमेशा ध्यान रखें। अगर मौसम पूर्वानुमान का प्रयोग किसान भाई करेंगे, उनमें जो कोई भी काम वो करते हैं अपने खेत में, या कोई दवाई छिड़कते हैं या कोई और खाद डालते हैं, तो उससे जो है अगर आपको पता लग गया कि कल कुछ अभी अगले 2-3 घंटे में बारिश होने वाली है, तो उस चीज़ को आप टाल दें या आप पानी देने वाले हैं खेत में, पता लगा कि आपके खेत में पानी, आपने पानी चलाना है और अगले दो तीन घंटे में बारिश होने वाली है, तो उसको टाल दें आप।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो इससे क्या होगा, एक तो आपका पानी का खर्चा बच जाएगा, या फिर आपने जो दवाई उस समय डाल दोगे तो दोबारा आपको फिर उसको रिपीट करना पड़ेगा। तो मौसम पूर्वानुमान का भी विशेष रूप से किसान भाइयों को ध्यान रखना चाहिए। मैं एक चीज़ और अपने किसान भाइयों को बताना चाहता हूँ, जैसे टॉप बोरर है या और भी है, इसमें हमें थोड़ा जैविक के ऊपर भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए।
जी।
जैसे हम बायो कंट्रोल जो मेथड्स हैं उन, उनको भी फॉलो करें। उसकी जो टॉप बोरर की जो पीढ़ियाँ हैं उनको नियंत्रण करने के लिए, उनको निरीक्षण करने के लिए आप फेरोमोन ट्रैप का प्रयोग कर सकते हैं। उससे आपको पता लग सकता है कि इसका खेत में इसका प्रकोप जो है स्टार्ट हो गया है। फिर आप ट्राइकोगामा कार्ड, इसको भी आप 20 से 25 ट्राइकोगामा कार्ड एक हेक्टेयर में लगाएं और इससे लगाने से भी जो है आपका इसका जो टॉप बोरर की जो समस्या है वो भी बहुत हद तक जो है कंट्रोल हो जाती है।
हम्म।
तो ये साथ साथ रसायन के साथ साथ आप इनका जो बायो एजेंट्स है इनका भी आप निश्चित रूप से प्रयोग करें।
जी, तो डॉक्टर साहब बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां आज आपने हमारे किसान साथियों तक पहुंचाई कि किस तरह से हम अपनी गन्ने की फसल को रोग और कीट से बचा सकते हैं। इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे किसान साथियों तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
धन्यवाद।